यूपी में हुए उपचुनाव में bjp की हार के बाद सोशल मीडिया पर कई तरह की पोस्ट वायरल हो रही है। उसमें से एक पोस्ट मैंने देखी जिसमें लिखा था कि सीएम योगी ने नोएडा का दौरा किया, इसकी वजह से bjp की यूपी में हार हुई है, ये कारण बताया गया है। लेकिन जो असली कारण है वो बताने के लिए मेरे साथ आदित्य है। अभी मेरे साथ आदित्य, gorakhpur और फूलपुर के चुनाव उपचुनाव के नतीजे आए, अभी हमने सीएम योगी को भी सुना, वो सीधा आरोप लगा रहे अति आत्मविश्वास और सौदेबाजी हो रही है। क्या रहे मेन कारण जिसकी वजह से शिकस्त झेलनी पड़ी bjp को?
एक बड़ी जीत है, क्योंकि पिछले Lok Sabha चुनावों में 2014 में yogi adityanath करीब साढ़े तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीते थे। ये सीट भारतीय जनता पार्टी के साथ थी और yogi adityanath मुख्यमंत्री हैं यूपी के, बहुत कद्दावर नेता हैं और पूरे देश में जा जाके रैलियां करके भाजपा के लिए वोट बटोरते हैं और उन्हीं के गढ़ में Samajwadi Party ने सेंध लगा दी। इसमें एक बड़ा रोल Bahujan Samaj Party के समर्थन का भी रहा है। दूसरी सीट Uttar Pradesh में Lok Sabha उपचुनाव की थी Phulpur. फूलपुर से केशव प्रसाद मौर्य जो कि डिप्टी सीएम हैं इस समय Uttar Pradesh के, वो सांसद रहे हैं। उन्होंने भी 2014 के Lok Sabha चुनाव में करीब साढ़े तीन लाख वोटों से जीत हासिल की थी। वहां पर भी उनको हार का मुंह देखना पड़ा है। वहां पर जीत दर्ज की है नागेंद्र सिंह पटेल ने, उन्होंने कौशलेंद्र पटेल को हराया था। जैसा कि yogi adityanath ने कहा कि जो बेमेल गठबंधन है चुनाव के ठीक पहले जो हो गया वो उनकी हार के लिए जिम्मेदार है। ये बेमेल गठबंधन भाजपा के लिए भले रहा हो, लेकिन जो सपा और बसपा के लिए है ये एक ऑक्सीजन की तरह था। या सपा बसपा के मैं पूरे विपक्ष को अगर जोड़ लूं तो उनके लिए ऑक्सीजन की तरह था और ये एक तरह से सफल प्रयोग रहा है। हम लोग सुबह फेसबुक लाइव में डिस्कस कर रहे थे कि अगर ये सफल रहता है, एक भी सीट अगर जीत लेती है तो 2019 के लिए एक बड़े संकेत होंगे विपक्ष के साथ आने के, क्योंकि ये कारगर है। ये फॉर्मूला एक अपनाया गया लिटमस, लिटमस टेस्ट था।
इतिहास में भी जब भी देखा गया मजबूत सरकारें रही है तो विपक्ष ऐसे ही मिलकर आया है और उसके बाद उन्होंने सरकारों को हटाया।
हाँ, और आ, मैं कॉन्टेक्स्ट से बाहर जाके अगर एक रेफरेंस दूं तो जब राम मंदिर की लहर चल रही थी उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास, राम मंदिर वाला मुद्दा खूब जनता पार्टी ने, भारतीय जनता पार्टी ने उठाया था। उस वक्त भी मुलायम सिंह यादव और कांशी राम मिलके उन्होंने भी गठबंधन किया था और उनके विजय रथ को रोका था और अच्छी खासी जीते, जीत, सीटें हासिल की थी। खैर, अभी फिर प्रेजेंट में आते हैं तो ये, ये गठबंधन ना ऐतिहासिक एक तरह से होने जा रहा है। अगर ये इस बार तो कारगर हो ही गया है, 2019 के चुनावों में भी ये और ज्यादा कारगर हो सकता है। इसके अलावा कुछ और फैक्टर भी थे जो बहुत प्रभावी रहे। उसमें सबसे पहला कि जो कैंडिडेट gorakhpur में, एक एक सीट की अगर हम बात करें तो पहले gorakhpur की बात करते हैं। gorakhpur में जो कैंडिडेट उतारा गया उपेंद्र नाथ शुक्ला, वो कहते हैं कि yogi adityanath की पहली पसंद नहीं थे, वो नहीं चाहते थे कि मठ के बाहर जो गोरख धाम मठ है उसके बाहर का कोई उम्मीदवार बने, क्योंकि 1989 से उन्नीस सौ नवासी से करीब 29 साल हो गए हैं और जो भी प्रत्याशी बनता रहा है gorakhpur में वो गोरखधाम मठ का ही रहा है। पहले अवैद्यनाथ थे, उसके बाद उनकी मृत्यु के बाद yogi adityanath उन्नीस सौ अट्ठानवे से अभी तक लगातार 5 बार सांसद रहे हैं। तो ये जो सीट थी वो मठ के पास ही थी। yogi adityanath इस बार भी चाहते थे कि ये सीट जो है मठ के ही किसी सदस्य को दी जाए। उन्होंने एक नाम भी प्रस्तावित किया था, लेकिन जो आला कमान है उससे सहमत नहीं हुआ। उसने कहा, उसने जो है उपेंद्र नाथ शुक्ला को ब्राह्मण प्रत्याशी उतारने की बात कही। yogi adityanath इस चीज को समझ गए कि ठीक है उनको उतारना चाहिए, लेकिन वो अपने मतदाताओं के जो उनके मठ के सपोर्टर हैं शायद उनको इस चीज, ये चीज कन्वे नहीं कर पाए हैं और ये एक हार का एक बड़ा फैक्टर हो सकता है।
आदित्य, आपने ठीक कहा, क्योंकि जब उपचुनाव में प्रत्याशियों का ऐलान हो रहा था उस समय भी ये कहा जा रहा था कि yogi adityanath और केशव प्रसाद मौर्य को ये खुली छूट दी गई है कि वो अपने क्षेत्र से, gorakhpur से और फूलपुर से जो प्रत्याशी है, जिस भी प्रत्याशी को चाहे उसे खड़ा कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपने कहा कि उनकी पसंद का वो प्रत्याशी नहीं था।
हाँ, उनकी पसंद का प्रत्याशी नहीं था और यही चीज हुई है फूलपुर में भी। फूलपुर की सीट की अभी हम बात करेंगे डिटेल में, तब हम बताएंगे। लेकिन फूलपुर में भी आ, कहते हैं कि केशव प्रसाद मौर्य जो है वो पटेलों से थोड़ा सा चिढ़े से रहते हैं। उनको एक बार विधानसभा चुनाव में पटोल, पटेलों की वजह से हार भी झेलनी पड़ी थी। तो इस बार भी बहुत ज्यादा जुड़ाव से वो नहीं कर पाए और शायद उनका उतना बेस वोटर भी नहीं है फूलपुर में केशव प्रसाद मौर्य का। हम फिर gorakhpur Lok Sabha सीट पर लौटते हैं। दूसरा फैक्टर जो था bjp की हार का और Samajwadi party की जीत का, वो फैक्टर था कांग्रेस प्रत्याशी जो थी, कांग्रेस ने सुराहिता करीम को उतारा था कि जिससे मुस्लिम वोटरों को अपनी तरफ आकर्षित कर सके। लेकिन मुस्लिम वोटर इस बार ज्यादा सतर्क रहा। उसको पता था कि इस चुनाव में कांग्रेस तो टक्कर में नहीं है, जीत अगर कोई टक्कर दे सकता है भाजपा को तो वो दे सकता है Samajwadi party, और इसी के चलते उन्होंने Samajwadi party को सतर्क रूप से वोट किया। ये भी एक बड़ा फैक्टर था। bjp को उम्मीद थी कि वोटर बट जाएंगे मुस्लिम वोटर, लेकिन वो बटे नहीं, वो Samajwadi party के पक्ष में चले गए। तीसरे फैक्टर की बात करें तो चुनाव के ऐन पहले ये जो गठबंधन हो गया, गठबंधन एक बड़ा फैक्टर था इस जीत का, और शायद अगर ये गठबंधन ना होता तो बहुत मुश्किल हो जाती जीत। तो गठबंधन हो गया, और गठबंधन ऐसे ही नहीं था कि हवाबाजी कर दिया, मायावती ने राज्यसभा सीटों के लिए ऐसे मुंह से बोल दिया, कार्यकर्ता मेहनत किया नहीं किए। मायावती ने जोनल कोऑर्डिनेटरों को आदेश दिए थे कि आप घर घर जाएंगे और Samajwadi party के प्रत्याशी के लिए वोट, वोट मांगेंगे और इसकी मुझे रिपोर्ट चाहिए, डे टू डे रिपोर्ट चाहिए। ये बहुत इफेक्टिव हुआ। वो लोग गए, बस्तियों में गए और वहां बताया कि इस प्रत्याशी को वोट करना है, और फिर बम्पर वोट हुई।
चौथा फैक्टर जो gorakhpur विधान gorakhpur Lok Sabha उपचुनाव में bjp की हार के लिए जिम्मेदार रहा वो कम मतदान प्रतिशत था। पिछले Lok Sabha चुनावों की अपेक्षा इस बार 11 फीसदी कम मतदान हुए और इसमें बड़ी संख्या शहरी वोटरों की थी। शहरी वोटर bjp का माना जाता है और वो निकला ही नहीं, वो वोट देने गया ही नहीं, और वही एक बड़ा फैक्टर उसमें भी साबित हुआ, bjp का बैकलॉग साबित हुआ।
बैकलॉग। और आदित्य, जैसे आपने बीएसपी की बात की, बीएसपी के लिए कहा जा सकता है कि वो बैक टू बेसिक्स जा रही है, क्योंकि बीएसपी के बारे में हमेशा ये कहा जाता था कि वो कैडर बेस्ड पार्टी है। हमेशा वो कैडर उसका इतना मजबूत होता है, जो कोर वोट है वो इतना मजबूत होता है कि उससे दूसरी पार्टियां सीख लेती है। जो बूथ मैनेजमेंट की बात है वो कहीं ना कहीं bjp आज कर रही है, लेकिन वो कांशीराम ने 20-25 साल पहले ही करके दिखाया था। उसके बाद आ, मुस्लिम वोट के आपने बात की, मुस्लिम आ, मुस्लिम समाज को भी ये अंदेशा हो गया था कि 2017 चुनाव के आ, चुनाव के वक्त यूपी में bjp ने कैसे उन्हें अलग थलग कर दिया, जैसे सीएम yogi adityanath को ले आए तो आपने कहा कि उन्होंने ज्यादा सतर्क होकर वोट किया, तो बिल्कुल ये जो दो फैक्टर है ये कारगर साबित हुए।
बिल्कुल सही।
और उसके बाद रही सही कसर जो है वो कम मतदाता प्रतिशत ने, मतदान प्रतिशत ने पूरी कर दी।
हाँ, कम मतदान प्रतिशत से मैं एक और बात बताना चाहूँ तो जो कम मतदान प्रतिशत हुआ था वो शहरी इलाकों में कम हुआ था। ग्रामीण क्षेत्रों में जो दलित वोटर था, जो मुस्लिम वोटर था, वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। वो वोटर किसका था? वो कोर वोटर था Samajwadi Party का। Bahujan Samaj Party की वजह से दलित वोटर खींच के आ गया और मुस्लिम वोटर Samajwadi Party को वोट करता ही है, कांग्रेस की तरफ नहीं गया। तो ये भी एक बड़ा फैक्टर रहा।
चलिए, तो ये gorakhpur के जो प्रमुख कारण रहे जिसकी वजह से Samajwadi Party और akhilesh yadav सीएम योगी के गढ़ में सेंध लगाने में कामयाब हुए, इन चार कारणों की वजह से वहां पर एक कारण।
एक छोटी सी चीज और मैं पांचवा कारण बता दूं, और ये एक बड़ा कारण माना जा रहा है। 2014 के जब Lok Sabha चुनाव हुए थे तो bjp का जो रणनीतिकार थे, bjp की जो रणनीतियां संभाल रहे थे वो थे प्रशांत किशोर, आईपैक उनकी पीआर एजेंसी का नाम है। उस टीम में उनके साथ एक सदस्य थे सुजीत खरे, मैं नाम उनका भूल रहा हूं, सुजेश खरे उनका नाम था। 2014 के चुनाव जीत गए, फिर प्रशांत किशोर अलग चले गए, फिर Bihar में उन्होंने कैंपेनिंग की। इस बीच में सुजेश खरे जो है सपा के पास आ गए, Samajwadi Party के पास। तो ये जो उपचुनाव हुए ना, इसमें इन दोनों उपचुनाव, दोनों सीटों के लिए सुजेश खरे के पास एक बड़ी जिम्मेदारी थी और उन्होंने Samajwadi Party के साथ मिल के कार्यकर्ताओं के साथ जो एक कोर टीम बनाई उनके साथ मिल के इसको अंजाम दिया। उनकी भी एक बड़ी सफलता मानी जाएगी, उनका नाम मेंशन करना यहाँ जरूरी है।
बिल्कुल, 2014 इलेक्शन के बारे में कहा जाता है कि वो ऐसे चुनाव है जिन्होंने भारत की राजनीति को ही बदल दिया, तो उसका असर आज 2018 तक में आदित्य दिख रहा है। Phulpur की अगर बात करें, Phulpur में जो जातीय समीकरण था, आपने पहले बताया कि जैसे केशव प्रसाद मौर्य से पटेल जो वोटर्स है वो पहले ही नाराज,
लेकिन ब्राह्मण वोट भी वो ज्यादा कुछ नहीं कर सके, उनके हिस्से में सिर्फ 10-11 हजार वोट आए हैं।
अतीक यहाँ मुझे चौंकाता है, फूलपुर के ना चुनाव मुझे चौंकाते हैं। यहाँ पे अतीक अहमद को जिस लिए खड़ा किया गया था वो उसमें सफल रहे हैं, वो करीब तीस हजार मुस्लिम वोट काट ले गए हैं। उसके बावजूद साठ हजार वोटों से ये जीत मुझे थोड़ा सा हैरान करते हैं और ये एक बड़ा कारण हो सकता था bjp की जीत का। bjp को उम्मीद थी इस, इस तरह की जीत की कि अगर मुस्लिम वोटर सपा के पास नहीं जाएगा, और जो अतीक अहमद को वोट गए हैं ना तीस हजार, वो कोर वोटर हैं Samajwadi Party के, मुस्लिम वोटर हैं। लेकिन अतीक की अपनी निजी जो वहाँ की प्रतिष्ठा है, वहाँ के लोगों में वो रॉबिन हुड जैसे बिहेव करते हैं, तो इस वजह से वो वोटर जा, जानते हुए भी कि Samajwadi Party टक्कर दे रही है भाजपा को, अतीक नहीं जीत पाएंगे, ये सब जानते हुए भी वो अतीक को वोट दे दिया। इतना कट जाने के बावजूद, वोट कट जाने के बावजूद फूलपुर में इतने बड़े अंतर से जीत करना एक ऐतिहासिक है। इसमें सबसे पहला फैक्टर मैं यही मानता हूं कि केशव प्रसाद, जैसा yogi adityanath का करिश्मा gorakhpur में रहा है, केशव का वैसा कुछ करिश्मा वहां है नहीं। मोदी लहर चल रही थी 2014 में और यही कारण रहा कि केशव प्रसाद मौर्य वहां से जीत गए। तो उनका कोई बहुत बेस वोटर नहीं था। तो पहला रीजन उसमें यही है कि एक तो केशव प्रसाद मौर्य उप मुख्यमंत्री भले हैं, लेकिन वहां उनका बहुत बेस वोटर नहीं है। मौर्य प्रजा जाति वहां है करीब आठ परसेंट, साढ़े आठ परसेंट, लेकिन वो भी थोड़ा सा बहक रही थी। दूसरा रीजन उसमें यह है कि इन्होंने बाहरी प्रत्याशी प्रत्याशी उतार दिया। इन्होंने बनारस के मेयर रहे हैं कौशलेंद्र सिंह पटेल, उनको जो है आउटसोर्स किया और वहां उतार दिया। उन, उनके मुकाबले में जो खड़े थे नागेंद्र सिंह पटेल, Samajwadi Party से क्षेत्रीय नेता हैं, पटेल समाज का वोट ज्यादा है, तो पटेल समाज ने भाजपा की बजाय Samajwadi Party को वोट कर दिया, क्योंकि वो क्षेत्रीय नेता थे। वो इस बात को वो सफल रहे भुनाने में, वो इस बात को पूरी तरीके से सफल रहे। तो ये एक बड़ा फैक्टर था फूलपुर चुनाव में Samajwadi Party की जीत का।
ये ये आपने एक बात कही। इसके अलावा मैं जानना चाहूंगा आदित्य, जो वोट ट्रांसफर की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि जो फूलपुर की अगर जातीय समीकरण देखें तो वहां पर काफी दलित समाज भी है, ओबीसी भी है, मुसलमान भी है, सवर्ण भी है, तो इन सबको मिलाकर के देखा जाए तो जैसा मायावती ने आदेश दिया अपने जोनल कोऑर्डिनेटरों को कि जो भी है दलित वोट जो है वो पूरा का पूरा सपा को जाना चाहिए, वहां पर ऐसा पूरी तरीके से होता हुआ दिखा।
भारतीय जनता पार्टी को एक बात स्वीकार करनी चाहिए कि उनकी इस इन दोनों चुनावों में उनकी जो सोशल इंजीनियरिंग है ना, वो फेल हो गई है। जो जातीय समीकरण वो बिठा के रखते थे वो पूरी तरह से फेल साबित हुए हैं, जबकि Samajwadi Party उसमें सफल रही है। akhilesh yadav करीब दस दिन पहले गए थे फूलपुर में, इलाहाबाद में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने कहा था कि हमारे पास देने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन हमारी जो सोशल इंजीनियरिंग है ना इस बार इस बार वो सटीक है, वो कारगर रहेगी और उनकी बात सही साबित होती है, वो सफल रहे हैं जातीय समीकरण ना उनके। और जैसे yogi adityanath अभी कुछ देर पहले कह रहे थे क्षेत्रीय मुद्दे बहुत मायने रखते हैं, क्षेत्रीय मुद्दों पे काम किया था भाजपा ने, उसके बावजूद हार गई। उसका रीजन ही यही है कि उनकी सोशल इंजीनियरिंग फेल हो गई। उन्होंने जो आंकड़े बिठाए थे कि ये वोट हमें मिल जाएंगे, ये हमें मिल जाएंगे, वो उनको मिले नहीं, वो Samajwadi Party की तरफ चले गए।
तो सोशल इंजीनियरिंग यहाँ पर इन उपचुनाव में bjp की कहीं ना कहीं फेल हुई। आदित्य, आपने कैंडिडेट्स की बात की, akhilesh yadav ने जो कैंडिडेट चुने, अगर वो gorakhpur की भी बात की जाए तो एक निषाद उम्मीदवार को लेकर आते हैं वहां पर, और वो सीएम योगी के गढ़ में जहां पर इतना दबदबा है, चाहे जो भी कारण रहे हो, लेकिन वो वहां से जीत जाते हैं।
निषादों का मैं बता दूं कि gorakhpur में करीब 16% वोट निषादों के पास, सबसे ज्यादा बिरादरी निषादों की पाई जाती है। तो जब yogi adityanath 1988 में चुनाव लड़े थे gorakhpur से, तो करीब 6000 या साढ़े सात, छह से सात हजार के बीच उनके वोटों के मत का प्रतिशत है, उनकी जीत का सिर्फ इतना ही अंतर था। उनको सेकंड नंबर पे जो प्रत्याशी थे वो भी निषाद थे। हमेशा से ही 5 बार से उनको टक्कर देते आ, आ रहे हैं निषाद ही। और इस बार इस चीज को Samajwadi party समझती थी, तो इलेक्शन के ठीक पहले प्रवीण निषाद जो है निषाद पार्टी के जो मुखिया हैं उनके बेटे हैं, इनको Samajwadi party ज्वाइन कराई गई, साइकिल के निशान पर इन, इनको चुनाव लड़वाया गया और ये सफल साबित हुआ। निषाद एक मुश्त जो है बी, बी, Samajwadi party को वोट कर दिए। उसके अलावा ओबीसी के और जो यादव हैं और लोगों ने किया ही। मुस्लिम वोटर बहका नहीं, मुस्लिम वोटर Samajwadi party के पास रहा। एक बहुत रोचक चीज और मैं बता दूं कि इस बार जो उपचुनाव में नारे दिए गए ना, ये ये भी एक बड़ा फैक्टर साबित हुए। ये लोगों के जहन में उतर गए क्योंकि उनके सरोकारों से जुड़े हुए थे और अपना मैसेज कन्वे कर ले गए। मैं कुछ नारे भी बताऊंगा इस फेसबुक लाइव में। जैसे Samajwadi party नारा दिया कि ताकत का एहसास कराओ, जुमलेबाजों को सबक सिखाओ। नरेंद्र मोदी के लिए कहा जाता है कि वो बोल देते हैं, मतलब कुछ भी बोल देते हैं, उन वादे पूरे करने के पीछे उनका बहुत वो रहता नहीं है, लेकिन बड़ी बड़ी बातें बहुत कर ले जाते हैं। तो जुमलेबाजी पे सटायर करते हुए उन्होंने नारा दिया था और खूब चर्चित रहा Phulpur और लो, gorakhpur लो, Lok Sabha उपचुनावों में। दूसरा नारा उन्होंने दिया कि Phulpur में कमल मुरझाया, साइकिल वाला दिल्ली आया, या उन्होंने कहा कि चलो साथी सबक सिखाएं, कमल को इस बार धूल चटाएं, या अखिलेश माया आए साथ, उड़ गए मोदी योगी के साथ, चलेगा हाथी उड़ेगी धूल, जीतेगी साइकिल हारेगा फूल, राम से नहीं आराम से, जीतेंगे Phulpur धूमधाम से, इमली का बूटा बेरी का पेड़, दौड़ेगी साइकिल भाजपा है। फिर ऐसे ऐसे मजेदार से किए गए और वो कारगर रहे वो उपचुनाव में।
ये नारे कारगर है। आखिर आदित्य आप ये नारे सुना रहे थे तो मुझे एक बात याद आई, अच्छा हुआ akhilesh yadav ने इस बार गुजरात के गधों का जिक्र नहीं किया। <laughs>
<laughs> वो पिछले चुनावों में वो गधों का जिक्र करके फंस गए थे। हाँ, गधों के जिक्र से मुझे याद आया कि एक और बड़ा कारण था Phulpur में इनकी हार का। एक मंत्री हैं कि Uttar Pradesh सरकार में, नंदगोपाल गुप्ता नंदी, bjp के बड़े नेता माने जाते हैं, बनिया बिरादरी से आते हैं और अच्छा खासा वोट उनका है इलाहाबाद में। वो गए थे चुनाव प्रचार करने और उन्होंने जो है नेताओं की तुलना किसी की शूर्पणखा से, किसी की मेघनाथ से, किसी की रावण से कर दी थी। और जो दलित वर्ग है, जो निचला तबका है, उसमें संदेश गया कि ये जो है गलत कर रहे हैं, ये जो है हम लोगों को नीचा दिखा रहे हैं, इनके ऊपर अहंकार आ गया है। तो गधों का जिक्र अखिलेश ने भले ना किया हो, लेकिन नंदगोपाल गुप्ता नंदी, नंदी बैल को कहा जाता है, तो नंदगोपाल गुप्ता नंदी ने जरूर ऐसी कुछ तुलनाएं कर दी जिसका खामियाजा उनको चुनाव परिणामों में भुगतना पड़ा है और दोनों सीटें भाजपा की दोनों गढ़ मानी जाने वाली सीटें, एक बड़े अंतर से जीत वाली सीटें उनके हाथ से निकल गई हैं। योगी की निराशा साफ झलक रही थी जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी कर रहे थे, पत्रकारों से बात कर रहे थे। उनकी निराशा थी कि हम अति आत्मविश्वास में थे, ये बेमेल जोड़ा था, ये जो है क्षेत्रीय मुद्दे यहाँ पे ज्यादा काम किए, वो कुछ भी कहें लेकिन निराश उनका होना बनता है। मुख्यमंत्री हैं, रसूख रखते हैं, पांच बार से वहां सांसद रहे हैं, गढ़ है उनका, उनको अभिमान है अपने क्षेत्र पर, उसके बावजूद वो हार गए हैं, तो निराशा उनकी बनती है। तो ये कुल मिला के इन दोनों सीटों पे, उत्तर प्रदेश उपचुनाव की सीटों पे हार के, भाजपा की हार के फैक्टर रहे हैं। योगेश,
भाजपा की हार के फैक्टर्स पे आदित्य बात की। एक आखिरी सवाल, इसके बाद हम खत्म करेंगे। bjp की इस हार से क्या 2019 में जो ये समीकरण बना है, ये जैसे आपने पहले बताया कि कांशीराम और मुलायम मिले थे राम मंदिर आंदोलन के बाद, जिसके बाद उनकी जीत भी हुई, उसके बाद फिर ये महागठबंधन वाला फॉर्मूला Bihar में भी अपनाया गया, वहां भी जीते। अब यहाँ पर उपचुनाव में ही सही लेकिन जीते हैं, क्या ये एक रास्ता, ये एक राह बन रही है जिस पर बाकी विपक्षी दल भी साथ आएंगे?
ये निश्चित रूप से राह बन रही है। ये एक लिटमस टेस्ट था। कल सोनिया गांधी ने डिनर पार्टी रखी थी, करीब 17-18 दलों के प्रतिनिधि वहां मौजूद थे। एक तरह से संभावनाएं तलाशने की कोशिश की जा रही थी कि अगले चुनावों में सब लोग साथ चला जाए, क्योंकि bjp की आंधी चली आ रही है सबको समेटते हुए, तो किसी तरीके से तो दीवार बन के रोकना होगा। लेकिन फिर प्रश्न वही उठ जाएगा कि नेतृत्व कौन करेगा। राहुल गांधी का नेतृत्व हो सकता है सभी को स्वीकार ना हो, या उनके अंदर इतनी क्षमता पता नहीं हो या ना हो। तो इस पे थोड़ा सा अभी हालांकि बहुत स्टार्टिंग लेवल पे है, जो विपक्षी दलों के सबके एक साथ आने की बात चल रही है, अभी बिल्कुल स्टार्टिंग लेवल पे, अभी से कहना कुछ भी जल्दबाजी है, लेकिन फिर भी ये एक लिटमस टेस्ट था और इसमें जो है पास रहे हैं कि अगर ये गठबंधन होता है तो इस तरह का गठबंधन अगर होते हैं और भी देश में तो वो सफल हो सकते हैं bjp की आंधी को रोकने के लिए। और bjp भी इसको मानती रही है कि जब जो है वो आता है, सैलाब आता है, तो सांप और नेवला एक साथ दोस्ती कर लेते हैं। वो कुछ भी कहे लेकिन सांप और नेवला मिल के इस जो है सैलाब को रोकने में सफल रहे हैं।
तो यहाँ पर bjp के तमाम दावों के बाद आखिरकार उपचुनाव के नतीजे आए और इसमें यूपी में भी और Bihar में भी bjp को शिकस्त झेलनी पड़ी। तमाम इन मुद्दों को लेकर हम लगातार आपके साथ बने रहेंगे। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए लोकमत न्यूज़ डॉट इन के साथ।